परिशानी थमती तो नजर आ रही है लेकिन परिशानी इसलिए भी खत्म नजर नहीं आ रही है क्योंकि आफ़त की बारिश ने एक साथ कई परिशानियों को जन्म दिया है बिजली उन परिशानियों में साथ सबसे बड़ी परिशानी हो सकती है कई इलाकों में बिजली काट दी गई है और जहां पर बिजली है वहाँ परिस्तिती क्या है हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं नुकसान कितना बड़ा हो सकता है अगर आपके घर बिजली है भी तो इस्तेमाल करने लाइक नहीं है voltage का fluctuation इतना है कि एक एक मीटर जो है वो 90 पर काटा जा रहा है और फिर 400 की ओर बढ़ रहा है यानि कि voltage का fluctuation इतना है आपके घर के सामानों की छती हो सकती है हम पाटली पुत्रा इलाके की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं आप इस voltage मीटर को देख सकते है किस तरह का fluctuation है दिक्कत इसलिए भी जादा है क्योंकि जब आप बिजली विभाग के अधिकारियों को फोन करते हैं तो उनका यही रोना होता है कि समस्या बड़ी है हम दिखवा लेते हैं समय नहीं बता सकते कोई limit time नहीं बता सकते कब तक समस्या ठीक हो जाएगी लेकिन जिस तरह का fluctuation है बिजली की जो दिक्त एक तो कई इलाकों में बिजली नहीं है बिजली काटी गई है और जहां पर बिजली है यानि कि पाट्ली पुत्रा उदाहरन है इस इलाके में बिजली है भी तो fluctuation इतना जादा है कि अगर उसको इसको इस्तेमाल किया जाए तो नुकसान बड़ा हो सकता है इसलिए आपके घर में बिजली है भी तो इस तरह के fluctuation में उस तरह की बिजली का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते तो मान के चलिए कि आपके घर भी बिजली नहीं है होते हुए भी तो ये समस्या है और आफ़त की बारिस ने इनी समस्याओं को जन्म दिया है इस खबर में इतना ही अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ सेयर करें हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन जरूर दबा दें कि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुँचे प्यार से मर्थान अर्सहियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास समस्याओं का सलूशन पा सकते हैं सौथ क्यर मोबाइल आप के द्वारा अधित जानकारी के लिए आप समपर कर सकते हैं हमारे फोन नंबर से हैं 9472-9811-11 9472-9822-22 सौथ क्यर आप स्रालूशन अट योर सिंगर टिप्स